भारत वर्ष के इतियास में फूले कैसा किरदार थे जो असल माईनों में राश निर्माता हैं बिना फूले के आधुनिक भारत की कल्पना अधूरी होगी अगर फूले ना होते तो भारत की तस्वीर कैसी होती अगर फूले आज होते तो भारत की बहतरी के लिए क्या क्या कर रहे होते हम बात करने जा रहे हैं आधुनिक भारत के शिल्पकार, सम्ता एवम्न्याई के पैरोकार, सिक्षा की अमर जोती, सत्य के हमायती, राश निर्माता, जोती राव, गोविन राव फूले की जिसे दुनिया महात्मा फूले के नाम से जानती है ये दास्तान है आधुनिक भारत के बनने की, ये किस्ता है समाज सुधार के संगर्शों का ये अफसाना है असत्य पर सत्य के लड़ने वाले का उसक्ष का जो निस्वी सदी के बदलते हुए भारत में सबसे आगे ये सब कुछ कर रहा था महात्मा जोती बाफूले, आधुनिक भारत का सबसे एहम शिर्पकार जिसने भारत को नए रूप में जगाया, जो नवजागरन का अगवा था जिसके लिए डुक्टरा मेटकर ने कहा था कि बाकी लोग परिवार सुधारक थे फूले ही असल में समा सुधारक थे जोतीबा फूले ने अपने सपनों और कामों के जरिये इतिहास लिख दिया मगर आधुनिक भारत का इतियास लिखने वाली कलमों ने फूले को वो जगए नहीं दी जिसके वे हकदार थे इसलिए हम इतियास लेकर आपके साम्याय हैं जिसे आपको जानने नहीं दिया गया मगर जिसे जानना आपके लिए बहुत जरूरी है 19 सदी का भारत मध्य भारत में चारों तरफ पेश्वाई अत्याचारों का अतंग था जाती के नाम पर एक बहुत बड़ी अबादी को इनसान होने तक या दिकार से वन्चित कर दिया गया था उनकी हालत पशों से भी बत्तर बना दी गई थी शूद्र अति शूद्र लोग सरवजनिक जगों पर आ जा नहीं सकते थे अगर किसी मजबूरी में आना हो तो गले में मतका डाल कर और कमर में जाडू बांद कर ही बाहर निकलने की शर्थ थोप दी गई थी ताकि उनके थूकने और चलने से बाहर को या पवित्र ना हो जाए इंसान का जिसम छूजाने से इंसाना पवित्र हो जाया करता था उस वक्त के भरत में किसान वे मजबूर जनता पर कई तरफ से सोशन की तलवारे चलाई जा रही थी कहीं राजा तो कहीं पंडा पुरोहित, कहीं सरकारी मुलाजिम तो कहीं जमिदार सहुकार, किसान की हड़ी नी चोड़ रहे थे मजदूर बेगारी से लेकर गुलाम नोकर बनकर सब कुछ जेल रहे थे ये सब इसी भारत का इतियास है, ये सब यहीं हो रहा था उनिसवी शदी के भारत में, आज से मात्र डेड़ सो साल पहले वक्त गुजरा, पेश्वाई की तरह अंग्रेजी राजबी खत्म हो गया भारत के नक्षे से लेकर तारीक तक सब कुछ बदल गया इनसान और इनसान में भीद करने वाले मनू के घटिया विधान की जगए सब को समानता की गैरंटी देने वाले बाबा साहिब के समविधान ने ले ली मगर फिर भी बहुत कुछ नहीं बदल पाया, अभी भी बहुत कुछ बदलना बागी है जिसके लिए इंसानी वजूद और आत्म सम्मान का ये महा संग्राम अनवरत जारी है मात्मा फूले ने जो जोती दिखाई थी उसने पीडियों का मुस्तक्बिल बदल कर रख दिया जोती बाफूले ने इतियास में हुए भयानक घालमेल का परदा फाश कर दिया वाटसअप यूनिवरसिटी और आईटी सेल के दोर में जब सच को जूट और जूट को जबरदस्ती सच बनाये जा रहा हो तो ऐसे दोर में जब सब फैक्ट चेक एजंसियों की जरूरत महसूस करते हैं इतियास में भी कुछ ऐसा ही हुआ था उस दोर में भी कलम कसाईयों ने असली इतियास को छुपा लिया था और अपने मन गडंत के सोर करदारों को फैक न्यूस की तरह फैला दिया था जोती बाफूले ने दुनिया की पहली फैक्ट चेक एजंसी सत्तर शोदक समाज के नाम से स्थापित की जो मनुवादियों की फैक न्यूस फैक्टरिय और प्रोपगेंडा को तरकी कसोटियों पर कसते हुए फैक्ट चेक करता था इतियास जैसा आपको बताया गया है वैसा ही नहीं है बउजन नायक और नाइकाउं ने इतियास को कैसे देखा उन्होंने इतियास को कैसे बदला उन्होंने कैसे भारत का निर्मान किया वे कैसा भारत चाहते थे ये सवाल तब भी एहम थे और आज भी जों के त्योब बने हुए है आज 21 शदी के भारत के तस्वीर इससे कितनी बदल पाई है जाती को ही ले लीजी क्या आज जातीवाद का नासूर इस देश के आधुनिक राश्टर बनने में सबसे बड़ी बाधा बनकर नहीं खड़ा है जाती के नाम पर इस देश के मूल निवास्यों के हक हुकूक वे इससेदारी छीनी नहीं जा रही है क्या ये सब 21 सदी के भारत में नहीं हो रहा है सिक्षा के बिना कोई भी समाज आधुनिक नहीं बन सकता सिख्षा के बिना किसी भी समाज में न्याय वे समता नहीं आ सकती आधुनिक भारत में आधुनिक सिख्षा का ख्वाब देखने वाले जोतिबा फूले ने एक ऐसे देश की कल्पना की थी जहां हर एक इनसान को गुनवत्ता पून वे निशुल्क सिक्षा देना राज्य की जिम्यदारी हो ताकि इस देश के वंचित सोशित जमात को भी बराबरी की दुनिया में शामिल होने का मोका मिल सके 17 सितंबर 1851 का वो दिन था जब पूने के बुदवार पेट में चल रहे लड़कियों के स्कूल में पहुंची भारत की पहली सिक्षिका माता सावित्रिबाय फूले अपनी गंदी साडी को बदलती है क्योंकि स्कूल आते वक्त उनके उपर ब्राह्मन वादी लोग गोबर और कीचर फेक देते थे क्योंकि उनका मानना था कि लड़कियों को पढ़ने लिखने का कोई अधिकार नहीं होता मात्मा जोती बाफ फूले और क्रांती जोती माता सावित्रिबै फूले ने एक ऐसी मशाल जलाई थी जो आगे चल कर क्रांती बन गई फूले दंपत्ती की सिक्षा क्रांती ने पूने को धीरे धीरे एक एजुकेसिन हब के रूप में तबदील कर दिया फुले का नाम और काम महरास्टर ही नहीं बलकि देश दुनिया में गुजने लगा तमाम मुश्किले पेशाई आर्थिक तंगी और विरोधियों की साजिशों के चलते एक स्कूल बंद होता तो फुले दूसरा स्कूल खोलने की कोशिश में लग जाते चन सालों के भीतर ही फुले ने करीब अठारा स्कूल खोल कर लड़कियों और अचूतों के लिए ग्यान और मुक्ति का रास्ता बना दिया जिस पर आज ये सर पट दोड़ते चले जा रहे हैं साल 1882 में अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी सिक्षा के दोशों को दूर करने के लिए हंटर कमिशन भारत भीजा सर विलियम हंटर को ये जिम्यदारी दी गई कि भारत में सिक्षा सुधार के नीती बनाए जोतीबा फुले ने हंटर कमिशन के सामने पेशो कर ना सिर्फ सिक्षा प्रणाली को बैतर बनाने की मांग की बलकि कुछ बुन्यादी सुधार भी सुझाए उन्होंने जोड देकर कहा कि अंग्रेसों को वंचित वर्गों के साथ हुने वाले जाती भेद पर बैन लगाना चाहिए और दलिप पिछड़े समाज के बच्चों को समान सिक्षा देनी चाहिए इसी साल हुई एक बड़ी घटना का जिक्र करना यहां जरूरी है भारत के वोईस रोय लोड लिटन पूना आने वाले थे उनके स्वागत के लिए एक हजार उपे खर्च करके पूरे पूने शहर को सजाने का फैसला किया गया बतोर नगरपाली का सदस्ते फूले ने इसका कड़ा विरोध किया फूले ने कहा हमारे जैसे गरीब देश को केवल शहर सजाने के लिए इतना पैसा खर्च करना शुभा नहीं देता अच्छा होता कि ये रकम पिछले वर्गों की सिक्षा पर खर्च की जाती फूले जहन में सिक्षा सबसे पहले रखते थे यहां तक की सत्य शोदक समाज ने शादियों में होने वाली फिजूल खर्ची ग्रैपरवेश में होने वाले करमकान और मृत्यू भोज में किये जाने वाले दान की जगए आए का एक हिस्सा सिक्षा के लिए दान देने की शुरुआत कराई मात्मा जोतीबा फूले अक्सर का करते थे विद्या बिना मती गई, मती बिना गती गई, गती बिना वित गया, वित बिना शूद्र भय इतने सारे अनर्थिक अविद्या ने किये अब जरा सोचिए एक अविद्या ने कितना अन्याय किया सिक्षा पर चंद लोगों ने कभजा कर लिया कभी गुरुकलो के नाम पर अपनी जाती के कलब बनाए गए तो कभी मास्टर ने वंचित वर्क के छात्रों को इसलिए मार मार कर भगा दिया कि कहीं वो पड लिखना जाएं आज जो ये बवजन देश दुनिया में दिख रहे हैं उसके पीछे फूले जैसे महानायक और सावित्री माय जैसी महानायकाओं का अदम में सहास और त्याग छिपा हुआ है अब सबने कोरोना काल का खोफनाक मंजर देखा होगा लेकिन 19-20 सदी के आकरी साल उससे भी भयानक थे ना दवा थी ना जाग रुकता थी ना था कोई भी इलाज थी तो सिर्फ अंदविश्वास और पाखन की परंपरा धर्म और रास्ता के नाम पर ऐसी कुरीतियां की जा रही थी जिसको लेकर लोग फस जा रहे थे अपनी जन गवा दे रहे थे आम जन जीवन में पाखन इसकदर हावी था कि लोगों की जिंदगी तमाशा बन चुकी थी पंडे पुरोहित होनी अन होनी का डर दिखा कर आसाहे जनता को लूट रहे थे ऐसे दोर में मात्मा फूले और क्रांती जोती सावित्रीबाय फूले ने समाज को जगाने का बीड़ा उठाया उन्होंने अंद्विश्वास और पाखन नाम की इन बिमारियों को अपने कंधों पर लाद कर अस्पताल तक पहुंचाया लेकिन इसका इलाज आज तक क्या हो पाया है साल 1864 तक आते आते फूले का बनाया हुआ सत्यशोदक समाज पूने ही नहीं महराश्टर भर में शोहरत बटोर रहा था पाखन वे अंद्विश्वास को आम जनता की रोजमर्रा की जिंदगी से लेकर रीती रिवाजों तक बेदखल करने के क्रांती कारी काम ने सत्यशोदक समाज की और सबका ध्यान खीचा सद्यों से गुलाम बना दिये गए समाज में क्रांती वे बदलाव का वाहक बन कर उभरा था सत्यशोदक समाज मगर ये सब इतना असान कहां था पंडा पुरोहित वर्ग ने पाखंड वे अंद्विश्वास के खिलाव काम कर रहे सत्यशोदक समाज पर लगातार हमले करके उसे परिशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी कभी जोतिबा फुले को मारने के लिए उनके घर पर सुपारी किलर भेजे गए तो कभी उने धमकाया गया लेकिन वो हमेशा न्याय की रास्ते पर चलते रहे उन्होंने पाखंड पर करारावार किया अंद्विश्वास की बख्या उदेड़ दी उन्होंने अपने सोय हुए समाज को जगा दिया और समझा दिया कि पूजा पाट कराना पुरोहितों का धर्म नहीं बलकी धंदा है वो अक्सर कहते थे बाल काटना नाई का धर्म नहीं बलकी धंदा है कपड़े धोना धोबी का धर्म नहीं बलकी धंदा है और उसी तरह से पूजा पाट करवाना ब्रामनों का धर्म नहीं बलकी धंदा है इंसान के लिए सुक शान्ती वे खुशाली की बात करते करते धर्म का पाखंड वेंदुश्वास की आड़ में एक तबके के लिए धंदा बन गया शुब अशुब पाप पुन्य होनी अनहोनी सुर्ग नरक का डर दिखा कर बहुत बड़ी आबादी को मानसिक गुलाम बना दिया गया धर्म का धंदा बन जाना इसलिए हो सका क्योंकि लोग मानसिक गुलाम थे फूले ने उस गुलामी को पैचान लिया उस गुलामगिरी को रेखांकित किया इसलिए सिख्षा की बात की आज सिख्षित लोगों के भीतर भी धर्म वे समाज की आड़ में अंध्विश्वास वे पाकंड का ही दिल धड़कता है भारत का समविधान वे ग्यानिक चेतना वे द्रिश्टिकों को बड़ावा देने की बात करता है लेकिन धर्म वे पाकंड उस वे ग्यानिक चेतना पर कभी हावी हो जाते हैं फूले होते तो यही सोचते कि जो काम वो उनिस्वी शदी में कर गए उसे भारत के लोग गिस्वी शदी में भी क्यों नहीं कर पा रहे फुले की जैنتी पर हम उन्हें नमन करते हैं आप उन्हें कैसे याद करते हैं राश्ट पिता राश निर्माता जोती बाफ फुले को आप कैसे याद करते हैं कमेंट में लिफ कर जरूर बताएं आपसे अपील है विडियो को अन्ने लोगोगों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी महात्मा के बारे में कुछ और जानकारी मिल सके आपसे अपील है वीडियो शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें वीडियो के आंट में आपसे एक छोटी से अपील साथियो अगर आपको The Newsweek का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यू ही अंबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहें इस QR को स्कैन करें और Newsweek Foundation के खाते में अपनी दान की राशी भेजें QR Code के अलावा आप UPI की जरीए भी मदद कर सकते हैं आप हमारी UPI ID Newsweek at the rate Yes Bank पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है Newsweek Foundation अकाउंट नंबर है 0235-887-0000-640 IFSC Code है YESB-000-235 बैंक का नाम YES Bank है और ब्रांच है नहरू पैलेस दिली आप डोनेशन के अवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें टाइप करें डोनेशन स्पेस अपका नाम और हमें 8595794224 पर वाट्सेप करें